MS Excel के अंतर्गत फार्मूला एंड फंक्शन के अंतर्गत आज हम समझने वाले हैं काउंट फंक्शन के बारे में। काउंट फंक्शन के अंतर्गत होता है count, count A, count blank, count if और काउंट इफ्स। तो इन सभी फंक्शन को एग्जाम्पल के द्वारा आज यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं, तो ध्यान से पूरा वीडियो जरूर देखिएगा। और एक चीज़ हम बतला दें, यदि आप हमारे सर्टिफिकेशन कोर्स 60 डेज सर्टिफिकेशन कोर्स को ज्वाइन करना चाहते हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दी गई है, वहां से जाकर के सर्टिफिकेशन कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं 60 डेज। इसका Certificate सभी प्रकार की गवर्नमेंट जॉब और प्राइवेट जॉब में मान्य होगा। अभी gds की जो वैकेंसी आई हुई है उस पर हमारे Certificate इशू हमने जो किए हुए थे वो सभी जगह चल रहे हैं। तो आप भी और भी किसी भी प्रकार की गवर्नमेंट जॉब के लिए हमारे Certificate Course को अप्लाई कर सकते हैं। इसके लिए लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दी गई है। तो यहाँ पर सबसे पहले समझते हैं हम काउंट फंक्शन। काउंट फंक्शन को समझने के लिए कुछ इस प्रकार का हमने डेटा शीट तैयार किया हुआ है। एक वैल्यूज़ दे दी हमने जिसको हम काउंट करेंगे। तो यहाँ पर कुछ न्यूमेरिक वैल्यूज़ हैं और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर आप देख सकते हो कुछ यहाँ पर हमने अल्फ़ाबेट वैल्यूज़ भी दी हुई हैं, ठीक है, और कहीं पर ब्लैंक भी दिया हुआ है ताकि हम यहाँ पर काउंट को, काउंट ए को और काउंट ब्लैंक को तीनों को अच्छे तरीके से एग्जाम्पल के द्वारा समझ सकें। तो यहाँ पर हम कर देते हैं इसको डिलीट और यहाँ पर इक्वल टू करते हैं और यहाँ पर लगाते हैं हम काउंट। और ये देखिए काउंट के अंतर्गत ये सारे फंक्शंस आते हैं जिनकी सीरीज आज हम एग्जाम्पल के द्वारा समझने वाले हैं। और यहाँ पर जैसे ही हमने सेलेक्ट किया count, counts the number of cells in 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 a range that contain numbers. ये केवल उसी सेल के नंबर्स को काउंट करेगा जिसमें कि नंबर है, और यदि अल्फ़ाबेट है तो उसे काउंट नहीं करेगा। हमने लेफ्ट पैरेंथेसिस लगाया और इस फंक्शन में हमको आर्ग्यूमेंट पास करना है, उसके लिए इस तरीके से हमने इस सेल रेंज को सेलेक्ट कर लिया और इसके बाद इसे हमने बंद कर दिया। यहाँ पर देख सकते हो एक ब्लैंक है और यहाँ पर कोई अल्फ़ाबेट है क्या, नहीं है। एंटर हमने कर दिया तो कितना आ गया यहाँ पर five, one two three four five. इसके बाद फिर हम यहाँ पर एक बार और लगाते हैं और चाहें तो हम इसको ड्रैग एंड ड्रॉप करके कॉपी पेस्ट भी कर सकते हैं। ये हमने सेलेक्ट किया और इस तरीके से इसको हमने सेलेक्ट करने के बाद इसको बंद किया, एंटर कर दिया। ये देखिए थ्री वैल्यू आई। क्यों आई? वन टू थ्री, केवल तीन सेल में ही न्यूमेरिक वैल्यूज़ हैं और बाकी इन दोनों में अल्फ़ाबेट वैल्यूज़ हैं, इसलिए काउंट फंक्शन ने उसको काउंट नहीं किया। इसके अलावा अब हम इसको कॉपी भी कर सकते हैं। ये देखिए हमने कॉपी कर लिया। यहाँ पर तीन क्यों आया, वन टू और थ्री, केवल तीन वैल्यूज़ हैं इसीलिए काउंट द्वारा इसे काउंट किया गया। इसके बाद हम समझते हैं काउंट ए।
यदि आपकी रिक्वायरमेंट ये है कि आपको सभी चीज़ें काउंट करना है तो उसके लिए आप कौन सा फंक्शन इस्तेमाल करते हैं, काउंट ए। किस तरीके से इस्तेमाल करेंगे, देखिए काउंट और उसके बाद हमने डाउन एरो की से इसको सेलेक्ट किया, टैब की दबा दी, सेलेक्ट हो गया। और अब हमने इस सेल रेंज को कंप्लीट सेलेक्ट किया आर्ग्यूमेंट के रूप में पास करने के लिए, और उसके बाद जो है ये हम यहाँ तक सेलेक्ट करेंगे। ये देखिए यहाँ से हमने सेलेक्ट किया यहाँ तक और इसको हमने बंद कर दिया। और यहाँ पर देखो दो अल्फ़ाबेट हैं और एक ब्लैंक है। अब ये किसको काउंट करता है वो देखते हैं। देखो इसने फाइव काउंट किया, one two three four five. अभी यहाँ पर ब्लैंक को भी इसने काउंट, काउंट नहीं किया। किसको काउंट किया? इस काउंट ए फंक्शन ने, इस काउंट ए फंक्शन ने नंबर को, जिस सेल में नंबर है उसको काउंट किया और जिस सेल में अल्फ़ाबेट है उसको भी काउंट किया। वन टू थ्री फोर और फाइव इसको काउंट किया। चलिए अब नेक्स्ट चलते हैं, तो नेक्स्ट में भी देख लेते हैं। इसी को हम कॉपी कर लेंगे फॉर्मूले को। देखिए यहाँ पर फाइव आ गया और यहाँ पर सिक्स कैसे आ रहा है, one two three four five और सिक्स, सभी में इसमें वैल्यूज़ हैं, कोई भी ब्लैंक नहीं है। तीन में अल्फ़ाबेट वैल्यूज़ हैं, इसलिए इसने टोटल कितने काउंट किए, सिक्स काउंट किया। इसी प्रकार से अगला फंक्शन होता है count blank function. Count blank function को समझते हैं, उसके लिए यहाँ पर भी डेटा है, हम इसको डिलीट कर देते हैं और इक्वल टू लगाते हैं और यहाँ पर हम करते हैं काउंट ब्लैंक। ये आ गए हम काउंट ब्लैंक फंक्शन को रेंज सेलेक्ट करना है। रेंज सेलेक्ट करने के लिए हमने ये कंप्लीट रेंज को सेलेक्ट कर लिया और शिफ्ट के साथ इसको क्लोज कर दिया, एंटर की प्रेस कर दी। तो इस पूरी डेटा की सीरीज में यहाँ पर केवल एक ब्लैंक है, तो इसीलिए यहाँ पर क्या आ गया आंसर में, वन आ गया। तो जो भी डेटा रेंज के अंतर्गत ब्लैंक होता है उसे काउंट करने के लिए काउंट ब्लैंक फंक्शन का इस्तेमाल किया जाता है। इसे हमने कॉपी कर दिया, तो सभी जगह काउंट है, का सभी जगह यहाँ पर ब्लैंक ये जो है वन है, इसलिए इसने क्या दे दिया, सभी जगह वन दे दिया। और यहाँ पर ज़ीरो क्यों आ रहा है, क्योंकि यहाँ पर सभी में हमारा अल्फ़ाबेट है या न्यूमेरिक है, कुछ ना कुछ वैल्यूज़ यहाँ पर दी गई हैं, इसलिए क्या आ रहा है, ज़ीरो आ रहा है। तो इस तरीके से हम count function, count A function और काउंट ब्लैंक फंक्शन का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो आपको क्या करना है, इसी प्रकार से एक्सेल में एक डेटा शीट तैयार करना है और तीनों में आपको काउंट, काउंट ए और काउंट ब्लैंक फंक्शन का इस्तेमाल करना सीखना है। इसके बाद चलते हैं अब नेक्स्ट हमारा फंक्शन है जिसे हमको समझना है और वो है काउंट इफ फंक्शन. तो काउंट इफ फंक्शन को समझने के लिए कुछ इस प्रकार से वर्कशीट को तैयार किया गया है। देखिए क्या है ये वर्कशीट। इस वर्कशीट में हम एक एम्प्लॉय की अटेंडेंस को कैलकुलेट करेंगे। अटेंडेंस के लिए जहां पर यदि अटेंडेंस हमने प्रेजेंट के लिए पी लिखा हुआ है, एब्सेंट के लिए ए और लीव के लिए एल लिखा हुआ है। तो इस प्रकार से हम इन पर्टिकुलर कैरेक्टर के आधार पर सेल की वैल्यूज़ को काउंट करेंगे कि कितनी टोटल प्रेजेंट है पूरे हफ्ते में। उस आधार पर एम्प्लॉय को सैलरी दी जाएगी, वर्कर को सैलरी दी जाएगी। तो इस एग्जाम्पल को किस प्रकार से हम काउंट इफ़ के द्वारा जो है एम्प्लॉय की सैलरी बनाएंगे उसे आज हमको समझना है। तो इसके लिए आप क्या कर लीजिए कि इस वर्कशीट को सबसे पहले इस एग्जाम्पल को नोट कर लीजिए ताकि आप भी इसी प्रकार के एग्जाम्पल को अपने कंप्यूटर में बना सकें और प्रैक्टिस कर सकें। तो यहाँ पर सीरियल नंबर दिया गया है, वर्कर नेम है, उसके बाद पोस्ट है, ठीक है। एक एक्सरसाइज को बनाने के लिए इस तरीके से दे दिया है। उस प्रकार से ऊपर की सेल में क्या दे दिए हैं, वीक डेज लिख दिए हैं मंडे टू संडे तक। और उसके बाद प्रेजेंट एब्सेंट, जो भी प्रेजेंट होता है, जो भी एब्सेंट होता है, जो भी लीव लेता है, ये पूरा डेटा यहाँ तक कंप्लीट भर देना है। इस पूरे डेटा को भरने के बाद यहाँ पर किस तरीके से हमको काम करना है, इस डेटा को हम डिलीट करते हैं ताकि यहाँ पर काउंट कर सकें। तो यहाँ पर सबसे पहले हमको लगाना है कौन सा फंक्शन, काउंट ए फंक्शन, जिससे कि हम ये काउंट कर सकें कि टोटल कितने डेज, टोटल कितने डेज काम किया गया है। तो काउंट ए फंक्शन के द्वारा हम अल्फ़ाबेट को भी काउंट कर सकते हैं, इसलिए हम काउंट ए फंक्शन का इस्तेमाल करेंगे। तो हमने काउंट ए को सेलेक्ट किया, अब यहाँ पर वैल्यू की रेंज को सेलेक्ट करना है, हमने वैल्यू की रेंज को सेलेक्ट कर लिया और उसके बाद हमने एंटर की प्रेस कर दी, तो यहाँ पर सेवन डेज आ गया। और इस तरीके से इस फार्मूला को हम सभी सेल में कॉपी कर लेंगे तो ये सेवन डेज सभी में आ जाएगा। प्रेजेंट डेट हमको काउंट करना है, क्या काउंट करना है, प्रेजेंट डेज। तो यहां पर इस्तेमाल होगा किसका, काउंट इफ का। इक्वल टू लगाया हमने काउंट इफ, ये देखो टैब की दबाई तो ऑटोमेटिक काउंट इफ सेलेक्ट हो गया। सबसे पहले आएगा रेंज, तो रेंज में हम ये सेलेक्ट कर लेंगे। देखो ऑटोमेटिक इसमें आर्ग्यूमेंट में बतला रहा है क्या सेलेक्ट करना है। उसके बाद कॉमा लगाएंगे, उसके बाद क्राइटेरिया क्या सेलेक्ट करना है हमको, हमको सेलेक्ट करना है प्रेजेंट। तो प्रेजेंट हम किससे डिनोट कर रहे हैं यहाँ पर, पी से। तो यहाँ पर इन्वर्टेड कॉमा में जाकर के हम लिख देंगे क्या, पी। फॉर्मूले को सुधारना है तो सेलेक्ट कीजिए और यहाँ पर जाकर के फार्मूला बार में भी और या फंक्शन बार में भी आप टाइप कर सकते हैं। जैसे ही हम एंटर करेंगे तो देखिए यहाँ पर कितनी प्रेजेंट हैं, एक दो तीन चार प्रेजेंट हैं, तो इस प्रकार से आ गया। एक बार और हम काउंट इफ का इस्तेमाल करके देख लेते हैं। हमने किया यहाँ पर काउंट इफ, उसके लिए हम चलेगा ये टैब की दबा दी, ये सिलेक्ट हो गया। उसके बाद हमने ये सेल की कंप्लीट रेंज सेलेक्ट कर ली। उसके बाद हमने यहाँ पर कॉमा लगा दिया और उसके बाद हमको क्या सेलेक्ट करना है यहाँ पर, प्रेजेंट डेज। तो यहाँ पर इन्वर्टेड कॉमा के अंतर्गत हम क्या सेलेक्ट करेंगे, इन्वर्टेड कॉमा के अंतर्गत हम पी यहाँ पर टाइप करेंगे और ब्रैकेट को कर देंगे क्लोज, पैरेंथेसिस को एंटर करेंगे तो इस प्रकार से टोटल प्रेजेंट आ गई पाँच। देख लीजिए एक दो तीन चार पाँच प्रेजेंट आ गई। यदि इसको भी हम करते हैं, मान लीजिए प्रेजेंट एंटर करते हैं, देखो छः प्रेजेंट हो गई। तो जो भी सेल के अंतर्गत फॉर्मूला या फंक्शन लगते हैं तो जैसे ही डेटा चेंज होता है तो फॉर्मूले के आंसर में भी रिफ्लेक्शन दिखाई देता है और यहाँ जाकर के हम इसको ड्रैग एंड ड्रॉप करेंगे तो प्रेजेंट डेज आ जाएंगे। एब्सेंट डेज में आप समझ चुके होंगे, बहुत ही आसान है। यहाँ पर जाकर के हमने किया काउंट if और हमने काउंट if select किया और उसके बाद यहाँ से जाकर के हमने रेंज सेलेक्ट कर ली और कॉमा लगा दिया और इन्वर्टेड कॉमा में इस बार हमको क्या सेलेक्ट करना है, एब्सेंट, तो हमने यहाँ पर सेलेक्ट कर लिया ए और उसके बाद हमने क्लोज कर दिया पैरेंथेसिस, एंटर कर दिया तो ये एब्सेंट आ गया कितनी, वन। यहाँ पर देख सकते हो केवल एक ही एब्सेंट है। इसको सेलेक्ट करके हम ड्रैग कर देंगे तो यहाँ पर जिसमें एक भी एब्सेंट नहीं है तो उसमें ज़ीरो दिखाई देगा और जिसमें एब्सेंट है तो टोटल एब्सेंट दिखाई देंगे। इसके बाद है लीव डेज, तो लीव डेज कैसे करेंगे, हम इक्वल टू लगाएंगे, फिर से हम करेंगे यहाँ पर काउंट और हम जाएंगे यहाँ पर काउंट if, tab की दबा देंगे और यहाँ से जा कर के हम इसकी रेंज सेलेक्ट करेंगे, फिर हमको यहाँ पर कॉमा लगाना है और यहाँ पर लीव के लिए हम सेलेक्ट कर देंगे। यदि इस तरीके से हो जाता है तो आप यहाँ पर चले जाइए और लीव के लिए हमारा जो कैरेक्टर हम ले रहे हैं वो एल है, तो ये लीव आ गया। इस फार्मूले को हम इस तरीके से कॉपी कर लेंगे। पर डे सैलरी, यहाँ पर हमको क्या एंट्री करनी है, पर डे सैलरी एंट्री करनी है और उस आधार पर हम इन हैंड सैलरी निकालेंगे। तो इन हैंड सैलरी निकालने के लिए हम किसका मल्टीप्लिकेशन कर रहे हैं, हम कर रहे हैं यहाँ पर प्रेजेंट डेज का इनटू पर डे सैलरी। भाई जितने दिन वो प्रेजेंट हुआ है उसको और मल्टीप्लाई कितने सैलरी मिल रही है, एंटर कर देंगे तो इस प्रकार से टोटल सैलरी इन हैंड बन जाएगी। तो यहाँ पर हमने देखा किसका इस्तेमाल, काउंट if का इस्तेमाल, कि किसी पर्टिकुलर कैरेक्टर के आधार पर क्राइटेरिया डाल करके जो है सिलेक्ट करने के लिए किसका इस्तेमाल किया जाता है, काउंट if का इस्तेमाल किया जाता है। इसके बाद लास्ट दिया गया है काउंट इफ्स। चलिए अब हम काउंट इफ्स को भी इस प्रकार के एग्जाम्पल से समझ लेते हैं। काउंट if के एग्जाम्पल को समझने के लिए आप क्या कीजिए, कुछ इस प्रकार से वर्कशीट में डेटा तैयार कर लीजिए, जहां पर एक नाम है जो कि रिपीट भी हो रहे हैं और मोबाइल कंपनी है। इन सभी को, इन कंपनी के मोबाइल को सेल्स करने का टारगेट दिया गया है और सेल्स क्वांटिटी, कितनी क्वांटिटी जो है उन्होंने सेल की, 35 का टारगेट है लेकिन सेल्स क्वांटिटी हुई 25, 35 का टारगेट है सेल्स क्वांटिटी हुई 30, 35 का टारगेट है, देखिए कहीं अचीव हुआ, यस, कई जगह है जो अचीव हुआ है। तो इस प्रकार से एक वर्कशीट तैयार करेंगे। उसके बाद यहाँ पर अब हम सबका नाम, यहाँ पर तो रिपीट हो रहा है, तो यहाँ पर सबका नाम एक एक बार लिखा हुआ है, संदीप, सुधीर, आशीष, राजा, और मोबाइल कंपनी जो भी दी गई है वो दी गई है, टोटल क्वांटिटी, ठीक है। अब हमको यहाँ पर क्या कैलकुलेट करना है, टोटल क्वांटिटी हमको कैलकुलेट करना है। तो किस तरीके से टोटल क्वांटिटी हम यहाँ पर कैलकुलेट करेंगे कि आशीष ने ब्लैकबेरी के टोटल कितने मोबाइल सेल किए हुए हैं उसके लिए हम यहाँ पर लगाएंगे इक्वल टू और हम इस्तेमाल करेंगे सम इफ फंक्शन का और उसके बाद लेफ्ट पैरेंथेसिस लगाएंगे। सबसे पहले रेंज है तो किसकी रेंज है, ये नाम की रेंज है। उसके बाद कॉमा लगाएंगे, क्राइटेरिया क्या है, हमको यहाँ से नेम सेलेक्ट करना है। उसके बाद कॉमा लगाएंगे और यहाँ पर सेल्स की क्वांटिटी हम यहाँ पर सेलेक्ट कर लेंगे। ठीक है, क्यों? क्योंकि यहाँ पर आशीष को आप देख सकते हो 45 है, फिर आशीष दोबारा रिपीट हो रहा है नाम की नहीं, या जैसे जो भी नाम है, मान लीजिए संदीप है तो एक बार 25 की सेल की, फिर संदीप ने 63 की, फिर संदीप ने 32 की, इन्हीं सब का टोटल ये यहाँ पर एक बार में कैलकुलेट करके दिखा देता है। और इस तरीके से यहाँ पर हमने कर दिया इसको क्लोज और एंटर की प्रेस कर दिया। तो आशीष के टोटल 45 आप देख सकते हो, आशीष के टोटल 45 की क्वांटिटी सेल हुई है। एक बार और करके दिखा देते हैं, इक्वल टू सम इफ और ये ब्रैकेट लगा दिया, रेंज में सबसे पहले नाम आएगा, कॉमा आएगा, उसके बाद क्राइटेरिया में हमने ये नाम सेलेक्ट कर लिया, फिर हमने यहाँ पर कॉमा लगाया, सेल्स क्वांटिटी को सेलेक्ट कर लिया हमने और इसको कर दिया क्लोज और एंटर कर दिया, आ गया 57। और आप देख सकते हो ये एक बार राजा 32 यहाँ पर है और ये राजा 25 है। ये देखो ये एप्पल और यहाँ पर भी एप्पल है। ठीक है, इसी कारण से यहाँ पे हमने सम इफ में क्या नहीं सेलेक्ट किया, यहाँ पर ये इस नाम को सेलेक्ट नहीं किया। इसके बाद चलते हैं अब हम टारगेट अचीव में, जिसमें कि हम इस्तेमाल करेंगे किस फंक्शन का, इसमें हम इस्तेमाल करेंगे काउंट इफ्स फंक्शन का। इस पर हम इस्तेमाल करेंगे काउंट इफ्स फंक्शन का। जैसे कि हमने यहाँ पर अटेंडेंस निकालने के लिए काउंट इफ का इस्तेमाल किया था, हम इस एग्जाम्पल के द्वारा समझेंगे काउंट इफ्स फंक्शन का। तो कैसे, ध्यान से देखिएगा, इक्वल टू लगाया हमने यहाँ पर, टारगेट अचीव किया कि नहीं, सुधीर ने टारगेट अचीव कितने बार किया, ये कैलकुलेट करना है। और उसको काउंट करेगा कौन सा function, count ifs function calculate करेगा कि टारगेट सुधीर ने कितने बार अचीव किया हुआ है। ये हमने काउंट इफ सेलेक्ट किया। उसके बाद आ जाता है यहाँ पर criteria range one. Criteria range one में सबसे पहले सेलेक्ट होगा यहाँ पर नाम, उसके बाद हम लगाएंगे यहाँ पर कॉमा और उसके बाद अब हम देंगे क्राइटेरिया में। तो सबसे पहले क्राइटेरिया में हम देंगे नाम, उसके बाद ये हो गया पहला क्राइटेरिया, फिर हमने कॉमा लगाया। अब हम दूसरा क्राइटेरिया सेलेक्ट करेंगे और वो क्या है, मोबाइल कंपनी का नाम। ठीक है, और हमने इसे सेलेक्ट कर लिया और उसके बाद फिर से हम कॉमा लगाएंगे और उसके बाद हम सेलेक्ट कर लेंगे यहाँ पर मोबाइल और उसके बाद आएगा सम रेंज। अब हम लगाएंगे यहाँ पर कॉमा और उसके बाद हम सेलेक्ट करेंगे सेल्स क्वांटिटी और सेल्स क्वांटिटी को सिलेक्ट करने के बाद हम लगाएंगे कॉमा और यहाँ पर लगाएंगे हम इन्वर्टेड कॉमा और इसमें हम चेक करेंगे कि कितने बार हमारी सेल जो है वो ग्रेटर देन 35 हुई है और उसके बाद यहाँ पर आकर के हम इसको कर देंगे क्लोज और एंटर की प्रेस कर देंगे। तो देखिए सुधीर ने सैमसंग को सेल किया और टारगेट कितने बार अचीव किया, एक बार देख लेते हैं सुधीर, ये इस बार थर्टी है, इस बार थर्टी थ्री है, इस बार थर्टी एट है, इसने एक बार टारगेट अचीव किया। ठीक है, तो इस प्रकार से काउंट इफ्स फंक्शन के द्वारा आप जो है क्या कर सकते हो, एक पर्टिकुलर सेल्स डेटा की रेंज में एक नंबर को सेलेक्ट कर सकते हो और वो उसका काउंट कर देगा, मतलब कंडीशन आप लगा सकते हो। फिर से देखिए, इक्वल टू हमने लगाया और यहाँ पर हमने सेलेक्ट किया काउंट इफ्स और ये हम आ जाते हैं लास्ट फंक्शन में, टैब की दबाया हमने क्राइटेरिया में सबसे पहले नाम सेलेक्ट कर लिया और कॉमा लगाया, ये नाम सेलेक्ट कर लिया हमने, फिर कॉमा लगाया, दूसरा क्राइटेरिया हमारा मोबाइल नंबर, ये सॉरी मोबाइल थे, कॉमा लगाया, हमने यहाँ मोबाइल की कंपनी को सेलेक्ट किया, उसके बाद हमने कॉमा लगाया, सेल्स की क्वांटिटी को सेलेक्ट किया, फिर हमने कॉमा लगाया और इस बार जाकर के हमने दे दिया क्या, फिर वही greater than thirty five, greater than thirty five और इसको जाकर के हमने कर दिया यहाँ पर क्लोज और एंटर कर दिया। तो देख लीजिए आशीष ने भी, आशीष ने ब्लैकबेरी 45 केवल एक बार ही टारगेट अचीव किया हुआ है। तो इसके लिए किसका इस्तेमाल किया जाता है, इसके लिए किया जाता है जब कंडीशन के आधार पर किसी डेटा रेंज में किसी नंबर को काउंट करना हो कंडीशन के आधार पर, तो काउंट इफ्स फंक्शन का इस्तेमाल किया जाता है। नॉन अचीव, कितने बार अचीव नहीं किया, यदि ये काउंट करना है तो उसके लिए क्या करना होगा, फिर से देखिए काउंट इफ्स, हमने इसको सेलेक्ट किया, टैब की दवाई और फिर वही रेंज, नेम की रेंज आएगी, फिर कॉमा आएगा, फिर यहाँ से क्राइटेरिया इस तरीके से आ जाएगा, फिर कॉमा आएगा, दूसरी बार मोबाइल की रेंज को सेलेक्ट करेंगे, कॉमा लगाएंगे, इस क्राइटेरिया को सेलेक्ट करेंगे, कॉमा लगाएंगे, सेल्स क्वांटिटी को सेलेक्ट करेंगे, कॉमा लगाएंगे और यहाँ पर इन्वर्टेड कॉमा लगाने के बाद यहाँ पर हम टाइप करेंगे अब लेस देन 35, ठीक है, क्या टाइप करेंगे, लेस देन 35 और इसको क्लोज कर दिया और एंटर की प्रेस कर दी। तो देखिए सुधीर ने दो बार अचीव नहीं किया, ये देखिए सुधीर ने ये 30 एक बार ये हो गया और ये सुधीर दूसरी बार 33, दो बार अचीव नहीं किया। तो इसमें लगाते हैं ग्रेटर देन 35 और इसमें लगाया था हमने लेस देन 35। तो इस तरीके से जब हमको कोई नंबर्स को काउंट करना है किसी कंडीशन के आधार पर, तो हम किसका इस्तेमाल करते हैं, काउंट इफ्स का इस्तेमाल करते हैं। इसी फार्मूले को हमने सब में कॉपी कर दिया और जिसने एक ही बार था आशीष ने, उसने अचीव कर लिया, इसलिए यहाँ पर नॉन अचीव में जीरो आ गया। तो आप देख सकते हैं हमने यहाँ पर देखा काउंट के अंतर्गत count, count A, count blank, count if और काउंट इफ्स फंक्शन का यूज, जो कि एग्जाम्पल के द्वारा यदि आप प्रैक्टिस करेंगे तो अच्छे तरीके से समझ में आ जाएगा। तो इस तरीके से वीडियो देख करके आप वर्कशीट तैयार कर लीजिए और इसकी प्रैक्टिस कीजिए।